मेरे प्यारे देश्वासियों, 1965 के युद्ध के समय हमारे पूर्व प्रधान मंतरी लालबादूर सास्त्री जी ने जय जवान, जय किसान का नहरा दिया था। बाद में अटल जी ने इसमें जय विज्ञान भी जोड दिया था। कुछ वर्ष पहले देश के विज्ञानी कों से बात करते हुए मैंने जय अनुसंधान की बात की थी। मन की बात में आज बात एक ऐसे व्यक्ति की, एक ऐसी सहुंस्था की जो जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान और जय अनुसंधान इन चारों का ही प्रतिवीम है। यह सज्जन है महराश्टर के स्रिमान सिवाजी शामराव डोले जी। सिवाजी डोले नासिक जिले के एक छोटे से गाउं के रहने वाले हैं। वो गरीब आदिवासिक किसान परिवार से आते हैं। और एक पूर्वसाइनिक भी है। फोज में रहते हुँ उन्होंने अपना जीवन देश के लिए लगाया। रेटायर होने के बाद उन्होंने कुछ नाया सिखने का फैसला किया। और एग्रिकल्चर में डिप्लोमा किया। यानि वो जय जवन से जय किसान की तरफ बढ़ चले। अब हर पल उनकी कोशिज यही रहती है कि कैसे क्रिशिक शेत्र में अपना अधिक से अधिक योगदान दे। अपने इस अभ्यान में सिवाजी डोले जी ने 20 लोगों की एक छोटी सी टीम मनाई। और कुछ पूर्व सहिजनिकों को भी इसमें जोडा। इसके बाद उनकी स्टीम ने बैंक टेश्वर कोपरेटिव पावर एंड एग्रो प्रोसेसिंग लिमेटेड नाम की एक सहकारी संस्ता का प्रभंदन अपने हाथ में ले लिया। ये सहकारी संस्ता निश्क्रिय पड़ी थी जिसे रिवायू करने का बिडावुना ने उठाया। देखते ही देखते आज बैंक टेश्वर कोपरेटिव का विस्तार कई जीलों में हो गया है। आज ये टीम महराष्ट और करनाटका में काम कर रही है। इससे करीब अठारा हजार लोग जुड़े हैं जिन में काफी संख्या में हमारे एक्स सर्विसमेन भी हैं। नासिक के माले गाउं में इस टीम के सदस्या पान सो एकर से जादा जमीन में एग्रो फार्मिंग कर रहे हैं। ये टीम जल सवरक्षन के लिए भी कई तालाब भी बनवानाय में जुटी हैं। खास बात यह है कि इन्होंने और्गेनिक फार्मिंग और डेरी भी शुरू की हैं। अब इनके उगाये अंगुरों को यूरोप में भी एक्सपोर्ट किया जा रहा है। इस टीम की जो दो बड़ी विश्यस्ता हैं जिसने मेरा ध्यान आकरसित किया है। वो यह है जय विज्ञान और जय अनुसंधान। इसके सदसे टेक्नोलोजी और मोडन एग्रो प्रक्टिस का अधिक से अधिक उप्योग कर रहे हैं। दूसरी विश्यस्ता यह है कि वे एक्सपोर्ट के लिए जरूरी कई तरह के सर्टिफिकेशन पर प्रिभोकस कर रहे हैं। सहकार से समुरुद्धिक की भावना के साथ काम कर रही इस टीम की मैं सरहाना करता हूं। इस प्रयास से ना सिर्फ बड़ी संख्या में लोगों का ससक्तिकन हुआ है बलकि आजी विका के अनेक साधन भी बने हैं। मुझे उमीद है कि हप्रयास मन की बात के हर स्रोता को प्रेरित करेगा। झाल